महाभारत में सबसे शक्तिशाली व्यक्ती महाभारत का मुख्य पात्र भी था और दृष्टिगत रूप से भी था। कृष्ण भगवान जो पांडवों के साथी और मेधावी राजनीतिक नेता थे। उनकी महानता उनके सामरिक ब्रवरी, विवेकशीलता, राजनीतिक चतुराई और मनश्चंचल प्रतिभा में उजागर होती है। कृष्ण ने पांडवों को उनकी युद्धरन नीतियों में मार्क गर्शन किया और महा भारत में अनेक महत्वपून भूमिकाओं का निर्वाह किया। उन्होंने अर्जुन को भगवत गीता के माध्यम से धार्मिक और नैतिक संकट से निकलने में मदद की, कौर्वों के साथ राजनीतिक समझोतों को किया और कुरुक शेत्र युद्ध को ब्रहमास्त्र के अपवर्जित होने के लिए रोका। कृष्ण के मार्ग दर्शन के कारण ही पांडव युद्ध में विजी हुए और धर्मराज युद्ध के बाद धर्म शास्त्र का संकल्प लिया। कृष्ण की महानता का एक अन्य पहलू उनकी अनन्त भक्ती एवं प्रेम से जुड़ा है। उनके भक्त अर्जुन उन्हें सर्वोपरी मानते थे इस प्रकार कृष्ण को महाभारत का सबसे शक्तिशाली व्यक्ति माना जाता है क्योंकि वह केवल अर्जुन के रत के सार्थी थे सोचो अगर वह युद्ध में शस्त्र उठा लेते तो क्या होता।